गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आप सभी लोगों का Sankalp Academy में स्वागत है। आज हम लोग कक्षा बारह का प्रश्नावली दो का विविध प्रश्नावली हल करने जा रहे हैं। देखिए, दिया है question no14, इससे पहले वाले वीडियो में आप लोग को जो है तेरह नंबर तक हल कर दिया गया है। आइए question no14 को देखते हैं। देखिए दिया है tan inverse one minus x बराबर एक बटा दो tan inverse x, तो x का मान ज्ञात कीजिए। मतलब x के मान के, के किस मान के लिए जो है ये समीकरण जो है संतुलित है। तो आइए देखते हैं हम कैसे मान निकालते हैं। देखिए सबसे पहले जो सवाल है उसको तो नोट कर लेंगे आप लोग। Tan inverse one minus x बटा में वन धन एक्स बराबर एक बटा दो tan inverse x. अब ध्यान से देखिए, ये जो है आप लोग को एक फार्मूला बनता होगा कि tan inverse एक minus tan inverse x, tan inverse एक फिर minus tan inverse x, formula बनेगा। ध्यान से देखिए, देखिए अगर इन दोनों को मिला देंगे तो tan inverse एक माइनस एक्स बटा में वन धन एक्स हो जाएगा, बराबर कितना है एक बटा दो tan inverse x. अब दो से क्या करेंगे, इधर गुणा कर लेंगे तो दो tan inverse एक माइनस दो tan inverse x बराबर इधर क्या बचेगा, केवल tan inverse x हो जाएगा। अब ये दो tan inverse x है, हमको x का मान निकालना है तो इसको इधर रहने देंगे, इसको क्या करेंगे हम इधर पक्षांतर करेंगे तो देखिए टू इंटू tan inverse एक, tan में कितने अंश का मान जो है एक होता है, तो tan पाई बाई फोर का मान मतलब tan पैंतालीस अंश का मान क्या होगा एक, तो एक हो गया बराबर tan inverse x, इधर देखिए माइनस दो है तो इधर जाएगा तो प्लस दो tan inverse x, और देखिए दो गुणे कितना हो जाएगा pi by four, tan inverse tan मिल गया तो tan क्या हो जाएगा यहाँ से हट जाएगा, तो मतलब कितना हो जाएगा tan inverse, ये कितना हो जाएगा थ्री tan inverse x हो जाएगा, दोनों को जोड़ेंगे तो one tan inverse x plus two tan inverse x कितना हो जाएगा थ्री tan inverse x. अब इसको हल कर देंगे तो देखिए दो दूनी चार मतलब पाई बाई दो हो जाएगा। अब इधर देखिए तीन से क्या है गुणा है तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा बटा में तीन हो जाएगा बराबर tan inverse x हो गया। अब देखिए पाई बाई ये कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, बराबर tan इनवर्स एक्स, या हम इसको tan को जो है इधर भी ला सकते हैं, तो tan इनवर्स इधर है तो इधर आ जाएगा तो क्या आ जाएगा tan pi by six बराबर एक्स। तो tan पाई बाई सिक्स का मान कितना होता है, tan pi by six, pi by six मतलब तीस, tan तीस अंश का मान होगा एक बटा अंडर रूट थ्री, तो इसके स्थान पर एक बटा अंडर रूट थ्री बराबर एक्स। देखिए कितना हो गया, एक बटा अंडर रूट थ्री बराबर एक्स हो गया। तो हम एक्स बराबर भी लिख सकते हैं, ये इधर कर रहे हैं, रहे हैं आप लोग को, या x बराबर इसको इधर कर दे रहे हैं, इसको इधर, तो x बराबर क्या हो जाएगा एक बटा अंडर रूट थ्री, यही क्या हो गया आंसर। इस तरह से ये सवाल हल हो गया, इसको नोट कर लीजिए। देखिए आप लोग को पंद्रह सोलह सत्रह ये तीन जो है बहुविकल्पी प्रश्न है, हम जो है इसको हल करके देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन सही है, उसी को टिक करेंगे। आइए देखते हैं पंद्रह नंबर सवाल, साइन tan इनवर्स एक्स बराबर होता है, मतलब एक्स बटा में इसके बराबर होएगा या इसके या इसके या इसके, मतलब किसके बराबर होगा उसी जिसके बराबर होगा उसी को सही करना है। तो आइए हम हल करते हैं इसको साइड में इधर। देखिए साइन tan इनवर्स एक्स दिया है, तो देखिए साइन tan इनवर्स दिया है तो tan इनवर्स को भी किसमें बदलना पड़ेगा, साइन में। तो साइन में कैसे बदलेंगे, तो देखिए साइन ऐसे आप लोग बना सकते हैं, तो सूत्र होता है लंब बटा आधार tan के लिए, तो लंब एक्स आधार एक, तो ये कितना हो जाएगा, इसके लिए फार्मूला होता है कर्ण बराबर अंडर रूट कितना, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो ठीक उसी प्रकार क्या हो जाएगा, लंब का स्क्वायर मतलब एक्स का स्क्वायर और आधार का स्क्वायर क्या है, मतलब एक का स्क्वायर, तो करेंगे तो एक ही होगा। तो इस तरह से फार्मूला हमारा बन जाएगा। tan के लिए हो गया ये। अब देखिए इसको हमको साइन में निकालना है, तो साइन के लिए फार्मूला क्या होगा, लंब बटा कर्ण। तो लंब क्या हो गया इसमें, साइन इनवर्स में बदलेंगे तो लंब क्या हो गया इसमें एक्स, और कर्ण कितना हो गया एक्स स्क्वायर प्लस एक। तो साइन साइन इनवर्स मिल जाएगा तो हट जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा एक्स बटा में एक्स स्क्वायर प्लस एक। और ये किस ऑप्शन में मिल रहा है, ये जो है डी ऑप्शन में मिल रहा है, तो ये डी वाला क्या है आपका सही है।
ठीक उसी प्रकार जो है हम इसको भी हल करेंगे। देखिए साइन इनवर्स एक minus x minus two sine inverse x बराबर पाई बाई दो, तो x का मान पूछ रहा है किसके बराबर होगा, तो इसको भी हल करना पड़ेगा। देखिए कैसे हल करेंगे, सबसे पहले जो है उसको लिख देते हैं sine inverse one minus x minus two sine inverse x बराबर पाई बाई दो हो गया। तो हम देखिए इसको लिखेंगे minus two sine inverse x बराबर पाई बाई दो minus sine inverse one minus x लिख सकते हैं। मतलब इधर प्लस है तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस। अब देखिए पाई बाई दो माइनस साइन इनवर्स फार्मूला क्या हो जाएगा कास इनवर्स, तो हम इसको लिख सकते हैं minus two sine inverse x बराबर कास इनवर्स एक्स हो जाएगा। एक्स के स्थान पर यह कहाँ है वन माइनस एक्स, तो लिख देंगे वन माइनस एक्स। अब देखिए इधर कास इनवर्स हो गया, इधर टू साइन इनवर्स, तो इसको भी हमको क्या करना पड़ेगा कास इनवर्स में ही चेंज करना पड़ेगा। तो देखिए इसके लिए फार्मूला होगा cos inverse one minus two x square, इसको लिखेंगे हम तो cos inverse one minus two x square इसके फार्मूला होता है, मतलब two sine inverse cos, cos inverse में ये फार्मूला होता है बराबर cos inverse one minus x. अब देखिए दोनों तरफ कास इनवर्स कास इनवर्स हो गया, तो कास इनवर्स को क्या कर सकते हैं हटा सकते हैं, तो यहाँ भी हम कास इनवर्स को हटा दिए तो क्या हो गया one minus two x square बराबर वन माइनस एक्स। अब पक्षांतर कर लेंगे तो one minus two x square minus एक प्लस एक्स बराबर जीरो, ये एक तो दोनों कट जाएंगे। अब देखेंगे इन दोनों में क्या कॉमन मिल रहा है, तो सबसे पहले एक्स कॉमन मिल रहा है तो एक्स कॉमन लेंगे तो माइनस दो एक्स प्लस वन बराबर जीरो, तो एक एक्स बराबर क्या हो जाएगा जीरो, और एक माइनस दो एक्स प्लस एक बराबर जीरो करेंगे तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा एक बटा दो। तो ये किस ऑप्शन में मिल रहा है जीरो और एक बटा दो, ए ऑप्शन में मिल रहा है, तो ए ऑप्शन क्या है सही है।
आइए इसी प्रकार question no14 को भी हल करते हैं। देखिए दिया है tan इनवर्स एक्स बटा y minus tan inverse x minus y बटा में एक्स प्लस वाई। अब ये पूछ रहा है कि किस मान के बराबर है। तो देखिए इसको हम ए माइनस बी के फार्मूले पर लगाएंगे। आप लोगों को फार्मूला याद है, tan इनवर्स एक्स बटा y minus tan inverse x minus y बटा में एक्स प्लस वाई। मतलब ए के स्थान पर क्या मान लेंगे, एक्स बटा वाई, और बी के स्थान पर एक्स माइनस वाई बटा में एक्स प्लस वाई। तो इस तरह फार्मूला क्या होता है, tan इनवर्स सूत्र होता है ए माइनस बी बटा में वन प्लस ए बी। तो इसके लिए भी ए के जगह क्या रखना है, एक्स बटा y minus x minus y बटा में एक्स प्लस वाई हो गया। फिर पूरा के बटा में वन प्लस दोनों का क्या करना है, गुणनफल, एक्स बटा y into x minus y बटा में एक्स प्लस वाई। अब देखिए ऊपर ऊपर हल कर लेंगे और नीचे नीचे, तो tan इनवर्स देखिए ऊपर क्या है, y है और x plus Y, तो इसका लसा पे वही हो जाएगा, y ब्रैकेट में x प्लस वाई हो गया। अब देखिए अगर y से भाग देंगे तो x प्लस वाई बढ़ जाएगा। अब इसमें क्या करना है, x से गुणा, तो x square plus x y हो गया, फिर माइनस। अब देखिए इसको भाग करेंगे तो कितने बढ़ जाएगा, y बार, तो इसमें y से क्या करना है, सब में गुणा करना है, तो x y minus y square हो गया बटा में नीचे वाले को भी हल करेंगे तो इसका भी लसब पे कितना हो जाएगा, वाई एक्स वाई, इसको भी वैसे लिख लेंगे। अब देखिए एक बार जाएगा तो इतना ही बढ़ जाएगा, तो कितना हो जाएगा ये y x plus y square plus, अब इसमें भी गुणा कर देना है, x में x का गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर और इसमें गुणा करेंगे तो माइनस एक्स वाई। और देखिए ये ऊपर नीचे दोनों में मिल रहा है तो ये दोनों क्या होंगे, कट जाएंगे और क्या हो जाएगा, tan inverse x square plus x y minus x y और minus minus plus y square बटा में देखिए इसमें भी कट जा रहा है x y minus x y, ये दोनों कट जाएंगे, कितना बचेगा y square plus x square. इसमें भी ये कट गया, मतलब ऊपर नीचे क्या है समान मिला, x square plus y square या y square plus x square. जब ऊपर नीचे बराबर मिल जाएंगे तो उनका मान क्या होता है, एक हो जाएगा, तो tan इनवर्स एक। अब tan में कितने अंश का मान एक होगा, तो tan inverse tan pi by four मतलब कितना आंसर हो गया? पाई बाई फोर। और पाई बाई फोर किस ऑप्शन में मिल रहा है? सी ऑप्शन। तो इस तरह से आपका क्या हो गया? सी ऑप्शन सही है। इसको नोट कर लीजिए, अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। कल आप लोग को जो है चैप्टर थ्री हल किया जाएगा।